नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार बैसाख माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि के दिन मां गंगा स्वर्गलोक से भगवान शिव की जटाओं में पहुंची थी, इसलिए इस दिन को गंगा जयंती और गंगा सप्तमी के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन मां गंगा की पूजा करने से समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। साथ ही इस दिन स्नान दान का भी विशेष महत्व होता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में गंगा सप्तमी कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी, सप्तमी की तिथि क्या रहेगी, पूजा की विधि क्या है और स्नान दान का शुभ समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। गंगा सप्तमी के दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर गंगा नदी में स्नान करना बहुत ही शुभ माना गया है। लेकिन अगर ऐसा संभव ना हो सके तो आप घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इसके बाद अपने घर के मंदिर में मां गंगा की मूर्ति या तस्वीर के साथ कलश की स्थापना करें। कलश में रोली, चावल, गंगा जल, शहद, चीनी, इत्र और गाय का दूध, इन सभी सामग्रियों को भरकर कलश के मुख पर नारियल रखें। उसके बाद अशोक के 5 पत्ते लगा दें, साथ ही नारियल पर कलावा बांधें। इसके बाद देवी गंगा की प्रतिमा या तस्वीर पर कनेर का फूल, लाल चंदन, फल, गुड़ का प्रसाद अर्पित करें और माता की आरती करें। साथ ही गायत्री मंत्र तथा गंगा सहस्त्र नाम स्तोत्रम का पाठ करें। गंगा सप्तमी साल 2023 में 27 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को है। स्नान दान का मुहूर्त रहेगा सुबह 11 बजे से एक बजकर अड़तीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी 2 घंटे 38 मिनट की। सप्तमी तिथि का प्रारंभ होगा 26 अप्रैल की सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर, समाप्ति होगी 27 अप्रैल की दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।